हेलो मेरे प्यारे दोस्तों आपका हमारे चैनल कुछ तो खास है में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम जानेंगे थाईराइट को जड़ से खतम करना है तो आप इन चीजों का सेवन करें ये चीजें बहुती फाइदेमंद हैं और इससे आपकी thyroid की समस्या दूर हो जाएगी तो वीडियो को लास्ट तक देखेगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा तो दोस्तों thyroid कोई बिमारी नहीं बलकि एक प्रकार की तितली की आकार की ग्रंथी होती है जो हमारे गले में आगी की तरफ होती है ये ग्रंथी thyroid hormone का निर्मार करती है जो हमारे शरीर में metabolism के स्तर को नियंद्रित ट्रकने में मदद करती है थाइराइड जिसे लोग एक प्रकार की बिमारी समस्ते हैं मौजूदा वक्त में उससे बहुत से लोग परिशान हैं लोगों में थाइराइड की समस्या आम हो गई है जिसे कंट्रोल करने के लिए निरंतर दवाओं का सेवन बढ़ रहा है लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि थाइराइड कोई बिमारी नहीं बलकि एक प्रकार की तितली के अकार की ग्रंथी होती है जो हमारे गले में आगे की तरफ होती है ये ग्रंथी थाइराइड हार्मोन का निर्मान करती है जो हमारे शरीर में मेटाबॉलिजम के स्थर को नियंत्रित रखने में मदद करती है हाला कि जब हार्मोन असंतुलित होने लगते हैं तब लोगों को थाइराइट की समस्या होने लगती है थाइराइट का बढ़ना लोगों में मुटा पे, ठकान, पी, डड़ जैसी समस्याओं का कारण बनता है समाने तोर पर थाइराइट को नियंत्रित रखने के लिए लोग दवा का सेवन करते हैं जबकि कुछ प्राकरतिक तरीके ऐसे भी हैं जिसके जर्ये आप इस बिमारी को जड़ से खतम कर सकते हैं अगर आप भी थाइराइट की समस्या से निजात पाना चाहते हैं तो आप अपनी डाइट में इन चीजों को शामिल करके थायरेट की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं तो मैं आपको ऐसी 5 चीजों के बारे में बताने जा रही हूँ जिनके सेवन से आप थायरेट की समस्या से दूर रहेंगे तो सबसे पहला है हरा धनिया थाइरेट की समस्या से छुटकारा पाने में बजार में बिखने वाला मामुली सा हरा धनिया बेहत फायदेमंद होता है आप इसको पीसकर चटनी बना लें और सुबह शाम इस चटनी का सेवन करें ऐसा करने से आप थाइरेट जैसी समस्या से घरेलू उपचार के जरिये निजात पा सकते हैं आप इस चटनी को एक गलास पानी में घोल कर भी पी सकते हैं इस घोल को रोजान पीने से आपका थाइरेट कंट्रोल भी रहेगा इसके अलावा आप खाना खाने के दोरान भी चटनी का सेवन करें इससे आपको इस समस्या से चुटकारा पाने में मदद मिलेगी दूसरा है मुलैठी थाइरेट की समस्या से चुटकारा पाने के लिए मुलैठी को एक बेहधी लापकारी औश्धी माना गया है मुलेठी थायराइट ग्रंती से हार्मोन्स की रिसाफ को बढ़ाती है और शरीर में हार्मोन्स की संतुलन को ठीक रखने में मदद करती है नियमित रूप से मुलेठी का सेवन थायराइट की समस्या को दूर करने में फायदे मन साबित होता है मुलेठी का सेवन आपके शरी में हमेशा हार्मोन्स का संतुलन नियंत्रित रखता है जिसके कारण आपको थायरेट की समस्या नहीं होती इसके अलावा मुलेठी के सेवन से आपका लिवर भी फिट रहता है और आपको पेट संबन्दी समस्याएं भी नहीं होती तीस्रा है अलसी, अलसी में लिनोलेनिक एसेट पाया जाता है जो ना सिर्फ इस समस्या से निजा दिलाने में मदद करता है बलकि गले की सुजन को भी तूर करने का काम करता है अलसी का सेवन असंतुलित हार्मोन्स के संतुलन को ठीक करने का काम करता है चोथा है एलोविरा एलोविरा के फायदों के बारे में आपने जरूर सुना होगा दर असल इस प्राकर्तिक औजधी में 8 प्रकार के एमिनो आइसेट और 12 विटामिन्स पाए जाते हैं जो हमारे शरी के गले में मौझूद थायराइट ग्रंथी को डिटॉक्स करके सारे विशैले पधार बाहर निकालने का काम करते हैं थायराइट को नियंतृत या फिर इस समस्या को खतम करने के लिए आप रोजाना सुबह इसका जूस पियें नियंत रूप से ऐसा करने से आपको जल्द ही समस्या से छुटकारा मिलेगा आखरी है अलसी के बीच थायराइट की समस्या से छुटकारा दिलाने में जितना फायदिमंद अलसी होती है उतनी ही अलसी के बीच भी इस समस्या को दूर करने में लापकारी है इसके लिए आपको करना ये है कि एक चमच अलसी के पाउडर को एक ग्लास जूद या फिर फलों के रस्ट में मिलाना है और उसे अच्छे से मिश्रन बनाकर दिन में एक से दो बार पीना है नियमित रूप से ऐसा करने से थायरेट की समस्या से छुटकारा मिलता है तो दोस्तों आज हमने जाना कि थायरेट को जड़ से खतम करना है तो आप इन 5 चीज़ों का सेवन जरूर करें जो आपके लिए बहुती फायदे मंद होगी और इससे आपका थायरेट की प्राबलम दूर हो जाएगी उमीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपके लिए helpful होगी अगर ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्किल मत भूलेगा तो मैं आपसे मिलती हूँ एक बहुती इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई टेक कियर और थांक यू फर वाचिंग